अस्सलाम आलेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे चिकन त्रिस्ते तो चले शुरू करते हैं सो फ्रेंड्स पहले हम चिकन को कूटेंगे करणे लड्रेंडंगे अेज़ रखेंगे लड्रेंडे बनाएंगे नहीं हमेड़े अब हम इसमें नहीं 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 है। में नहीं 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 तो मदस्टाइब शया शोटेंगे नुटेंगे कंटीडे अबस्ती कि कि दोत कर्चाना मैं इसमें नहीं नहीं है। थोड़ा सानामात अब इसको फिर से कुटेंगे जब तक इसा आए जा चीजे इसके चिकल के साथ मिकसना हो जाए सारे मासाली मिकस हो गए है अब हम इसमें बैटर डालेंगे अब हम इनको आदे घंके तक ऐसे रखेंगे सो गाइज यहां पर हमने पानी बॉयर करके रखा है अब हम चिकन के छोटे छोटे बॉल्स पनाएंगे और फिर घंक पानी में डालेंगे तो गाइज हमें पर फुल गॉल्स पनानी है तो गाइज इसी तरह हमें बॉल्स को फिर पानी में डाल जेना है तो फ्रेंज प्लीज आप हमारे चानल को लाइक सब्स्क्राइब और शेयर करना हमां करें अच्छी आच्छी रेस्पी जाते हैं करेंज हमें मुन आप हम इसमें चिक ऑपने स्टीज़ ने ने अब वह में दालेंगे मसाला करेंड़ए सो गाइज मसाले डालने के बाद अब हम डालेंगे इसमें मिर्ख पानी सो फ्रेंग्स अब हम डालेंगे इसमें नमक गाइज आपको आपके स्वादर नुसारी नमक डालना है सो गाइज अब हम इसमें डालने वाले हैं थोड़ी सी हल्दी सो गाइज सारे मसाले डालने के बाद अब हम इसको पाकाने के लिए रखेंगे सो फ्रेंग्स आदे घंटे के बाद अब हम इसके डाकन उठाएंगे और फिर हम पहले इसमें डालेंगे प्याज सो गाइज हम प्याज के पेस्ट के बाद इसमें डालेंगे तेल सो बाना 하지만 यारा इसमेंगे converts समपी प्याज के लेकर प्यू Kalb सो काईस तेल डालने के बाद आप हम इसको थोड़ी देर के ले पकाएंगे सो फ्रेंड्स थोड़ी देर पकाने के बाद आप हम इसका डाक्सन उठाएंगे सो फ्रेंड्स हमारे चिकन रिष्टे तयार हो चुके है सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे चिकन रिष्टे कितनी अच्छी तरीके से तयार हो चुके हैं सो फ्रेंड्स हमारे रिष्टे तयार हो चुके हैं सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि हमारे रिष्टे कितनी अच्छी तरीके से तयार हो चुके हैं थैंक यू फ्रेंज अगर आपका हमारी ये वीडियो पसन आईए तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना बाई